नमस्कार। ये आकाशवाणी है। अभी आप दादू याजो से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिका की तीन दिन की सफल यात्रा के बाद नई दिल्ली के लिए रवाना हुए। यात्रा के दौरान उन्होंने कई नेताओं से द्विपक्षीय बातचीत की। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा, प्रभावी लेखा परीक्षण कार्यों के लिए प्रौद्योगिकी का विकास जरूरी है। झारखंड में विधानसभा चुनाव के मद्देनजर रांची में चुनाव आयोग ने शीर्ष प्रशासनिक अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। कर्नाटक उच्च न्यायालय ने मुंडा भूमि आवंटन मामले में मुकदमा चलाने की राज्यपाल की मंजूरी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री सिद्दरमैया की याचिका खारिज की। चेंगडू ओपन टेनिस में आज पुरुष डबल में भारत फ्रांस की युकी भांबरी और अल्बानो ओलिवेट्टी की जोड़ी का मुकाबला फाइनल में फ्रांस की शीर्ष वरीयता प्राप्त सादियो डमीपिया और फेबियन रेबॉल की जोड़ी से हो रहा है। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन दिन की अमेरिका यात्रा के सफल समापन के बाद आज तड़के दिल्ली के लिए रवाना हो गए। यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री मोदी क्वाड नेताओं के सम्मेलन और भारतीय अमेरिकी समुदाय के कार्यक्रम में शामिल हुए। उन्होंने संयुक्त राष्ट्र शिखर सम्मेलन को संबोधित किया और अन्य देशों के नेताओं के साथ कई द्विपक्षीय बैठकें की। प्रधानमंत्री ने अपने दौरे की शुरुआत अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन के साथ बैठक से की। राष्ट्रपति बाइडन ने इसे विशेष महत्व देते हुए इस बैठक की मेजबानी विल्मिंगटन डेलावेयर में अपने निवास पर की। बैठक के दौरान जिन दो समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए उनमें Indo Pacific economic framework agreement और Bharat America drug policy framework शामिल है। क्वाड नेताओं के सम्मेलन में श्री मोदी ने कहा कि क्वाड स्वतंत्र, खुले, समावेशी और समृद्ध हिंद प्रशांत के लिए प्रतिबद्ध है। प्रधानमंत्री ने जोर देकर कहा कि क्वाड समूह का महत्व परस्पर सहायता, साझेदारी और एक दूसरे के पूरक के रूप में बना रहेगा। क्वाड नेताओं ने हिंद महासागर में नेतृत्व के लिए प्रधानमंत्री मोदी और भारत की सराहना की। क्वाड एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए क्वाड नेताओं ने क्वाड वेलमिंगटन घोषणा को भी अपनाया। कैंसर मूनशॉट कार्यक्रम में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि भारत जीएवीआई वैक्सीन अलायंस और क्वाड पहल के तहत हिंद प्रशांत देशों के लिए चार करोड़ वैक्सीन खुराक का योगदान देगा। शिखर सम्मेलन के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने जापान के प्रधानमंत्री फुमियो किशिदा और ऑस्ट्रेलिया प्रधानमंत्री एंटनी अल्बानीज के साथ द्विपक्षीय बैठकें भी की। प्रधानमंत्री की यात्रा का एक अन्य आकर्षण अमेरिका द्वारा दो सौ सत्तानवे।
पूर्वावशेषों की वापसी रहा जो भारत से चोरी या तस्करी करके ले जाए गए थे। इन्हें शीघ्र ही स्वदेश लाया जाएगा। यात्रा के दूसरे दिन प्रधानमंत्री ने न्यूयॉर्क के लॉन्ग आइलैंड में नसाउ कॉलेजियम में भारतीय अमरीकी समुदाय के एक बड़े कार्यक्रम में भाग लिया। भारत अमरीकी द्विपक्षीय संबंधों में प्रवासी भारतीयों की भूमिका की सराहना करते हुए श्री मोदी ने कहा कि उनका कौशल और प्रतिभा बेजोड़ है। कार्यक्रम में प्रधानमंत्री ने भारत को विकसित राष्ट्र बनाने के लिए पीयूएसएचपी मंत्र भी दिया। बाद में प्रधानमंत्री ने एमआईटी स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग द्वारा आयोजित एक गोलमेज सम्मेलन में न्यूयॉर्क में तकनीकी उद्योग जगत की प्रमुख हस्तियों के साथ बातचीत की। ये गोलमेज बैठक मुख्य रूप से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जैव प्रौद्योगिकी और सेमीकंडक्टर तकनीक पर केंद्रित थी। प्रधानमंत्री ने भारत में आर्थिक परिवर्तन, विशेष रूप से इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी, विनिर्माण, सेमीकंडक्टर, बायोटेक और हरित विकास का उल्लेख किया तथा कंपनियों को इन क्षेत्र में भारत में निवेश के लिए आमंत्रित किया। इसके बाद प्रधानमंत्री ने नेपाल के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली, कुवैत के crown prince Sheikh Sabah Khalid Al Hamad Al Sabah और फलस्तीनी राष्ट्रपति महमूद अब्बास के साथ अलग अलग द्विपक्षीय बातचीत की। विदेश सचिव विक्रम मिस्री ने प्रधानमंत्री मोदी की अमरीकी यात्रा को बेहद सफल बताया है। उन्होंने न्यूयॉर्क में संवाददाताओं से कहा कि प्रधानमंत्री की यात्रा के दौरान आयोजित सामुदायिक कार्यक्रम से स्पष्ट है कि अमरीका में भारतीय अमरीकी समुदाय ने कितना मजबूत संपर्क स्थापित किया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जोर देकर कहा कि प्रभावी लेखा प्रशिक्षण कार्य के लिए प्रौद्योगिकी का विकास जरूरी है। राष्ट्रपति ने आज नई दिल्ली में सर्वोच्च लेखा संस्थानों के एशियाई संगठन की सोलहवीं सभा का उद्घाटन करते हुए कहा कि सार्वजनिक क्षेत्र के लेखा परीक्षण का अधिकार पारंपरिक लेखा परीक्षण से आगे बढ़ गया है। इसमें लोक कल्याण योजनाओं और परियोजनाओं के प्रभाव का आकलन करना शामिल है, जिससे सभी नागरिकों की समान सेवा सुनिश्चित होती है। उन्होंने कहा कि प्रौद्योगिकी संचालित दुनिया में प्रौद्योगिकी का उपयोग करके अधिक से अधिक सार्वजनिक सेवाएं तेजी से प्रदान की जा रही है। राष्ट्रपति मुर्मू ने कहा कि आज दुनिया एक महत्वपूर्ण मोड़ पर है जहां कृत्रिम बुद्धिमत्ता, डाटा एनालिटिक्स, मशीन लर्निंग और भू स्थानिक प्रौद्योगिकी जैसे उभरती डिजिटल प्रौद्योगिकी आधुनिक शासन की रीढ़ बन रही है। उन्होंने कहा कि digital public infrastructure DPI digital अर्थव्यवस्था के कामकाज और नागरिकों को प्रदान की जाने वाली सेवाओं को बढ़ावा देने के लिए आधार के रूप में कार्य करता है। उन्होंने कहा कि डिजिटल पहचान से लेकर ई गवर्नेंस प्लेटफॉर्म तक डीपीआई में सार्वजनिक सेवाओं और वस्तुओं की डिलीवरी में क्रांतिकारी बदलाव लाने, उन्हें अधिक सुलभ, कुशल और समावेशी बनाने की क्षमता है। श्रीमती मुर्मू ने कहा कि भारत में नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कैग देश की सार्वजनिक वित्त व्यवस्था में पारदर्शिता और जवाबदेही सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। उन्होंने कहा कि भारतीय संविधान ने कैग कार्यालय को व्यापक अधिकार और पूर्ण स्वायत्तता प्रदान की है। राष्ट्रपति ने कहा कि कैग का कार्यालय संविधान निर्माताओं की उम्मीदों पर खरा उतरा है। चार दिन के सम्मेलन में पारदर्शिता और जवाबदेही को बढ़ावा देने में सर्वोच्च लेखा परीक्षण संस्थानों की महत्वपूर्ण भूमिका पर चर्चा की जाएगी। झारखंड विधानसभा चुनाव के मद्देनजर चुनाव आयुक्त ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू के साथ मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार सभी डिवीजन के आयुक्तों, क्षेत्रीय महानिरीक्षकों, सभी जिलों के लिए जिला चुनाव अधिकारियों, सभी पुलिस उप महानिरीक्षकों और राज्य के सभी पुलिस अधीक्षकों के साथ समीक्षा बैठक कर रहे हैं। इससे पहले चुनाव आयोग ने प्रलोभन मुक्त चुनाव सुनिश्चित करने के निर्देश केंद्र और राज्य की प्रवर्तन एजेंसियों को दिए। आयोग ने राज्य में निर्बाध और शांतिपूर्ण विधानसभा चुनाव कराने के निर्देश राज्य के मुख्य चुनाव अधिकारी और राज्य पुलिस के नोडल अधिकारी तथा केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल के नोडल अधिकारियों को दिए। जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण में कल स्वतंत्र, निष्पक्ष और सुचारू मतदान की सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। इस चरण में छह जिलों की छब्बीस विधानसभा सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे। इन जिलों में पच्चीस लाख अठहत्तर हजार मतदाता दो सौ उनचालीस उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला करेंगे। इनमें पूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला, प्रदेश कांग्रेस के प्रमुख तारिक हमीद कड़ा और अपनी पार्टी के अध्यक्ष अल्ताफ बुखारी प्रमुख है। मतदान के लिए कुल तीन हजार पांच सौ दो केंद्र बनाए गए हैं और इन सभी में वेबकास्टिंग तथा मतदाताओं के लिए बुनियादी सुविधाओं की व्यवस्था की गई है। इस चरण के लिए चुनाव प्रचार कल शाम समाप्त हो गया। केंद्र शासित प्रदेश में विधानसभा चुनाव तीन चरणों में कराया जा रहा है। मतगणना आठ अक्टूबर को होगी। पहले चरण में अठारह सितंबर को इकसठ प्रतिशत वोट डाले गए थे। तीसरे चरण में चुनाव में चालीस विधानसभा सीटों के लिए पहली अक्टूबर को मतदान होगा। कर्नाटक उच्च न्यायालय में मैसूरू शहरी विकास प्राधिकरण मूडा भूमि आवंटन मामले में मुकदमा चलाने की राज्यपाल की मंजूरी को चुनौती देने वाली मुख्यमंत्री सिद्दारमैया की याचिका खारिज कर दी है। न्यायमूर्ति एम नागप्रसन्ना की पीठ ने कहा कि राज्यपाल स्वतंत्र निर्णय ले सकते हैं। राज्यपाल थावर चंद गहलोत ने सोलह अगस्त को मुख्यमंत्री के खिलाफ भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम और भारतीय न्याय संहिता के तहत कार्रवाई की अनुमति दी थी। भ्रष्टाचार विरोधी कार्यकर्ता टीजे अब्राहम, स्नेहमयी कृष्णा और प्रदीप कुमार ने राज्यपाल से मामला शुरू करने की अनुमति मांगी थी। उन्होंने आरोप लगाया कि मुख्यमंत्री सिद्दारमैया की पत्नी पार्वती को तीन दशमलव सोलह एकड़ जमीन के बदले में मैसूरू शहरी विकास प्राधिकरण में चौदह आवास स्थल मिले। उन्होंने आरोप लगाया कि इससे सरकारी खजाने को पचपन दशमलव आठ शून्य करोड़ रुपये का नुकसान हुआ।
केंद्रीय वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman Asian infrastructure investment bank के शासक मंडल की नौवीं वार्षिक बैठक में भाग लेने के लिए उज्बेकिस्तान के ताशकंद पहुंच गई हैं। हमारे संवाददाता ने बताया कि वो कल बैठक में शामिल होंगी। केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज नई दिल्ली में किसानों और किसान संगठनों के साथ बातचीत की। बैठक के बाद श्री चौहान ने कहा कि करीब पचास किसान नेताओं ने उनसे मुलाकात की। श्री चौहान ने कहा कि किसान संगठनों ने फसलों की कीमतों तथा फसल बीमा के संबंध में उनके सुझाव दिए। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।